हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों, आज हम लोग कक्षा सात का कृषि विज्ञान पढ़ेंगे। आज हम लोग पाठ तीन पढ़ेंगे। हमारे पाठ का नाम है भू परिष्करण। तो आइए इस पाठ से अभ्यास प्रश्नों को देखते हैं। पहला प्रश्न है, सही पर सही का निशान लगाइए। प्रश्न पहला है, भू परिष्करण से। इसका सही उत्तर है, जल एवं वायु दोनों का संचार होता है। अगला प्रश्न देखते हैं, दो नंबर, पाटा लगाने से। इसका सही उत्तर है ग नंबर, बड़े एवं छोटे दोनों प्रकार के ढेले टूटते हैं। ठीक है, ये सही है। अगला प्रश्न देखते हैं, तीन नंबर, पतली पपड़ी या टिल्थ से। इसका सही उत्तर है ग नंबर, मृदा की नमी सुरक्षित रहती है। अगला प्रश्न देखते हैं, चार नंबर, मिट्टी चढ़ाने से। इसका सही उत्तर है ख नंबर, कंदावली फसलों को लाभ होता है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, पाँच नंबर, बाहर से अंदर की जुताई। इसका सही उत्तर है घ नंबर, बाहर से अंदर की ओर करते हैं। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं, छह नंबर, देसी हल से। इसका सही उत्तर है ग नंबर, मिट्टी की जुताई होती है। अगला प्रश्न देखते हैं, दो नंबर, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। तो दोस्तों आइए रिक्त स्थानों की पूर्ति करते हैं। पहला प्रश्न है, भू-परिष्करण से भूमि की उर्वरक शक्ति जाती है। यहाँ रिक्त स्थान है, क्या देखिए ब्रैकेट में दिया है घट या बढ़, तो रिक्त स्थान पे भरेंगे बढ़। आगे देखते हैं दो नंबर प्रश्न, पाटा लगाने से कृषि कार्यों में, यहाँ रिक्त स्थान है, होती है। तो देखिए यहाँ पे ब्रैकेट में दिया है असुविधा या सुविधा, तो इसका सही उत्तर है सुविधा। अगला तीन नंबर प्रश्न देखते हैं, मिट्टी चढ़ाने से कंद, यहाँ रिक्त स्थान है, बनते हैं। तो देखिए यहाँ ब्रैकेट में दिया है बड़े या छोटे, तो इसका सही उत्तर यानी भरेंगे बड़े। ठीक है, रिक्त स्थान पे भरेंगे बड़े। आगे देखते हैं, अगला प्रश्न है हम लोगों का, पट्टियों में, यहाँ रिक्त स्थान है, ठीक है, भागों में की जाती है। तो रिक्त स्थान देखिए इसमें यहाँ पे दिया है मैदानी या पहाड़ी, तो देखिए रिक्त स्थान पे भरेंगे जुताई पहाड़ी, यानी कि पट्टियों में जुताई पहाड़ी भागों में की जाती है। अगला प्रश्न देखते हैं, पांच नंबर, उथली जुताई में भूमि को, यहाँ रिक्त स्थान है, कि गहरी तक जुताई करते हैं। तो देखिए ब्रैकेट में दिया है दस से बीस या चालीस से अस्सी, तो रिक्त स्थान पे भरेंगे दस से बीस। आगे देखते हैं, अगला प्रश्न है, कुदाल से खेती की यहाँ रिक्त स्थान है होती है। तो रिक्त स्थान पे देखिए यहाँ पे जुताई दिया है, गुड़ाई दिया है, तो रिक्त स्थान पे भरेंगे गुड़ाई। आगे देखते हैं प्रश्न तीन नंबर है, निम्नलिखित कथनों में सही पर सही तथा गलत पर गलत का निशान लगाइए। प्रश्न का कह रहा है कि भूमि परिष्करण द्वारा भूमि की भौतिक एवं रासायनिक दशाओं में सुविधा होती है, यह जो है हम लोगों का सही है। अगला प्रश्न देखते हैं ख नंबर, पाटा लगाने से खेत उबड़ खाबड़ हो जाता है, यह गलत है। ग नंबर प्रश्न देखते हैं, मृदा की ऊपरी सतह पर बनी पपड़ी मृदा नमी को नष्ट कर देती है, यह गलत है। घ नंबर प्रश्न देखते हैं आप, पाटा लगाने से बीजों का अंकुरण अच्छा होता है, यह सही है। अगला देखते हैं अंगा नंबर प्रश्न, मिट्टी चढ़ाने से गन्ने की फसलें अधिक वर्षा एवं तेज हवा से गिर जाती है, तो यह जो है गलत है। अगला देखते हैं च नंबर प्रश्न, अंदर से बाहर की ओर जुताई में खेत के एक कोने से प्रारंभ करके धीरे धीरे अंदर की ओर ले जाते हैं, यह गलत है। अगला प्रश्न देखते हैं छह नंबर, गहरी जुताई को उथली जुताई भी कहते हैं, यह गलत है। अगला देखते हैं ज नंबर प्रश्न, देसी हल आधुनिक हल है, ये जो है गलत है। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न चार नंबर है, निम्नलिखित में स्तंभ क को स्तंभ ख से मिलाइए। तो देखिए यह स्तंभ क है, यह स्तंभ ख है। तो देखिए दोस्तों इसमें हम लोगों ने मिला दिया है। देखिए देसी हल, इसको हम लोग मिलाए हैं जुताई में, ठीक है। मेस्टन हल, इसको हम लोग मिलाए हैं मिट्टी पलटना। अगला है कंदावली फसल, इसको हम लोग मिलाए हैं मिट्टी चढ़ाना। अगला है डिबरल, इसको हम लोग मिलाए हैं बीज बोने का यंत्र। आगे देखते हैं प्रश्न पाँच है, भूमि का कटाव किस क्रिया द्वारा कम हो जाता है? इसका उत्तर है भू-परिष्करण द्वारा। अगला प्रश्न है छह नंबर, कंदावली फसलों के नाम लिखिए। इसका उत्तर है शकरकंद, आलू, बंडा। अगला देखते हैं प्रश्न सात नंबर प्रश्न है, कौन सी फसल मिट्टी न चढ़ाने से तेज हवा से गिर जाती है? इसका उत्तर है गन्ना। अगला प्रश्न देखते हैं आठ नंबर, अंदर से बाहर की ओर जुताई विधि का संचित्र वर्णन कीजिए, यानी कि चित्र बना के उसका वर्णन करना है। तो आप लोग जैसा कि देख सकते हैं कि अंदर से बाहर की ओर जुताई का ये देखिए संचित्र है, ठीक है, चित्र है। अब चलिए इसका वर्णन करते हैं, यानी कि ये देखिए, अंदर से बाहर की ओर जुताई का है। अब आइए इसका वर्णन करते हैं। लगातार बाहर से अंदर की ओर जुताई करने से खेत में तल नीचा हो जाता है। अतः कभी-कभी खेत की जुताई अंदर से बाहर की ओर करनी चाहिए। इसमें जुताई खेत के बीचों बीच से प्रारंभ करके धीरे-धीरे बाहर की ओर लाकर समाप्त करते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं नौ नंबर, गहरी जुताई क्यों की जाती है? यदि गहरी जुताई न की जाए तो क्या नुकसान होगा? तो आइए इसका उत्तर देखते हैं। इसका उत्तर है, भूमि में 40 सेमी या इससे अधिक गहराई तक जुताई को गहरी जुताई कहते हैं। इसका उद्देश्य नमी सुरक्षित रखना एवं भूमि की निचली सतह से कठोर परत तोड़ना होता है। गहरी जुताई न करने से भूमि में नमी सुरक्षित रखना संभव नहीं हो पाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं दस नंबर, देसी हल बनाकर उनके भागों के नाम लिखिए। तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं हमने यहाँ देसी हल बनाया है, ठीक है। ये देखिए हारिस है, ठीक है, और ये जो है लोहे की फार है, और ये जो है ये जो है परोठा है, और देखिए ये जो है हम लोगों का मुठिया है, और ये जो है हत्था है, ठीक है, ये जो है हत्था है। आइए अब आगे देखते हैं, ये देसी हल था। अगला प्रश्न है, डिबरल का चित्र बनाइए। तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं कि ये डिबरल है, ठीक है, इसका हमने चित्र बनाया है, आप देख सकते हैं, अच्छे प्रकार से देख लीजिए। आइए आगे देखते हैं, प्रश्न बारह कह रहा है कि शून्य भू परिष्करण का क्या अर्थ है, इसके लाभ एवं हानि बताइए। तो आइए देखते हैं पहले शून्य भू परिष्करण। तो इसका उत्तर है, किसी फसल की बुआई पूर्व फसल के अवशेषों में ही बना बिना जुताई किए सीधे रूप से करना शून्य भू परिष्करण कहलाता है। आइए देखते हैं भू परिष्करण से लाभ, ठीक है, पहला है खेती की लागत में कमी, दूसरा मृदा क्षरण क्षरण का कम होना, तीसरा मृदा संरचना को यथावत बनाए रखना, ठीक है। आगे देखते हैं चार नंबर है श्रम एवं धन की बचत। आइए देखते हैं भू शून्य भू परिष्करण से हानि, ठीक है। पहला है मृदा में सख्त सतह का बनना, दूसरा है पूर्व फसल के अवशेषों पर लगे हुए काट एवं रोग का प्रभाव अगले फसल पर होना, और तीसरा है शाकनाशी रसायन का अधिक प्रयोग होना। तो दोस्तों आपको हमारा यह वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद।